नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। मॉल रोड पर शहर की जनता के साथ क्रिकेट के विश्व कप का फाइनल मुकाबला देखेंगे हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू। इसके लिए नगर निगम शिमला ने टाउन हॉल के समीप एक बड़ी स्क्रीन लगाने का लिया फैसला, ताकि लोग मॉल रोड व रिज मैदान पर भी उठा सके मैच का आनंद। 20 साल बाद फिर से ऑस्ट्रेलिया के साथ फाइनल मुकाबला खेलेगा भारत। हिमाचल भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद सुरेश कश्यप ने शिमला हवाई अड्डे से शिमला से अमृतसर नियमित रूप से चलने वाली फ्लाइट को हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। इस मौके पर सांसद सुरेश कश्यप ने दिया बयान कि यह हिमाचल प्रदेश के लिए है गौरव का विषय कि दिल्ली से शिमला फ्लाइट के बाद अब अमृतसर शिमला फ्लाइट भी हो गई है शुरू। इससे हिमाचल प्रदेश के पर्यटन को मिलेगा बढ़ावा। राजनीतिक आधार पर टीचरों का ट्रांसफर कर रहा है हिमाचल का शिक्षा विभाग। जिन शिक्षकों के तीन चार महीने पहले हुए हैं ट्रांसफर, उन्हें नेताओं के डीओ पर किया जा रहा है दोबारा ट्रांसफर। ऐसे ही ट्रांसफर से न केवल टीचरों को किया जा रहा है परेशान, बल्कि अधिकारियों पर भी ऐसे तबादला करने के लिए बनाया जा रहा है दबाव। इससे अधिकारी भी हैं परेशान, साथ ही बच्चों की पढ़ाई पर भी पड़ रहा है इसका असर। हिमाचल में फर्जी शिक्षण संस्थान अब छात्रवृत्ति योजनाओं के लिए नहीं कर सकेंगे आवेदन। केंद्र और राज्य सरकार की विभिन्न योजनाओं के तहत छात्रवृत्ति लेने वाले सभी शिक्षण संस्थानों की होगी जियो टैगिंग। केंद्र के निर्देशों पर शिक्षा विभाग ने सभी निजी और सरकारी विश्वविद्यालयों, कॉलेजों और स्कूल प्रमुखों को इसके बारे में भेज दिए हैं पत्र। वर्ष 2026-27 तक चरणबद्ध तरीके से बनाई जाएगी राज्य की प्राथमिक से लेकर वरिष्ठ माध्यमिक स्तर की 2050 पाठशालाएं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शिक्षा विभाग की एक समीक्षा बैठक में दिया जानकारी। सीएम ने 31 दिसंबर 2023 तक इनकी सूची तैयार करने के दिए निर्देश। मनरेगा के तहत जिला परिषद कर्मचारी व ग्राम रोजगार सेवकों को वेतन न मिलने के कारण इस बार उनकी फीकी रही दिवाली। कुछ ऐसे हैं कर्मचारी जिन्हें दो माह से नहीं मिल पा रहा है वेतन, जिसको लेकर पंचायती राज मंत्री अनिरुद्ध सिंह ने मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के समक्ष इस मुद्दे को उठाकर सीएम से रिवॉल्विंग फंड बनाने की की है मांग। हिमाचल के ज्वालामुखी में कम हो गई पेयजल आपूर्ति, लोगों को नहीं मिल रहा है पर्याप्त पानी। इससे लोगों में जल शक्ति विभाग के प्रति है रोष और स्थानीय लोगों ने दी है चेतावनी कि शीघ्र पेयजल समस्या का नहीं हुआ समाधान तो अपनाया जाएगा संघर्ष का रास्ता। घर में पर्याप्त पेयजल की नहीं हो रही आपूर्ति। प्रदेश में बरसात में आई प्राकृतिक आपदा का वैज्ञानिक और अवैध खनन है मुख्य कारण। राज्य सरकार की ओर से आपदा के कारणों की जांच के लिए गठित कमेटी की रिपोर्ट में हुआ यह खुलासा। रिपोर्ट में दी गई जानकारी के अनुसार अकेले व्यास बेसिन में ही 131 स्टोन क्रशर में से अड़सठ हैं अवैध। सरकार की ओर से गठित मल्टी सेक्टर कमेटी ने आपदा के लिए जलवायु परिवर्तन को भी माना है बड़ा कारण। हिमाचल प्रदेश के कारागार एवं सुधार सेवा विभाग में जेल वार्डर की निकली है भर्ती। महिला व पुरुष के इक्यानवे वार्डर पदों के लिए मांगे गए हैं ऑनलाइन आवेदन। कोई भी एप्लीकेशन ऑफलाइन नहीं किया जाएगा स्वीकार। इनमें भरे जाएंगे पुरुष वार्डर के सतहत्तर पद तथा महिला वार्डर के चौदह पद।
रोहतांग दर्रा में हुई बर्फबारी ने मनाली के पर्यटन कारोबार में फूंक दी है जान, दोगुना से अधिक बढ़ गया है दिवाली के बाद यहां आने वाले पर्यटकों का आंकड़ा। इसको देखते हुए प्रशासन ने फिलहाल रोहतांग दर्रा खुला रखने का लिया है फैसला। हर साल 15 नवंबर के बाद दर्रा पर्यटकों के लिए किया जाता है बंद, लेकिन इस बार मौसम अनुकूल रहने और सड़क बेहतर बनने से खुला रखा गया है दर्रा। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसे तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.